Hello everyone, welcome back to my channel learning with pace. तो यह है क्लास सेवन्थ की हिस्ट्री का चैप्टर नंबर फोर एंड इस चैप्टर में अभी हम डिस्कस करेंगे Mughal Traditions of Succession के बारे में। टाइटल का मतलब क्या हुआ कि मुगल एम्पायर में सक्सेशन का क्या ट्रेडिशन रहा है, मतलब मुगल एम्पायर में सक्सेशन किस तरीके से होता था। अब सक्सेशन का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है उत्तराधिकारी। That means holding a very important position after somebody else, कि राजा के बाद उसकी गद्दी पर कौन बैठेगा, तो वो होगा सक्सेशन। एंड जो भी उस गद्दी को ऑक्यूपाई करेगा उसे हम कहेंगे सक्सेसर। ठीक है, जैसे कि सपोज करो ये राजा है एंड इसके हैं अभी तीन बच्चे। ठीक है, तो ये है सबसे बड़े वाला बेटा, ये दूसरे नंबर का बेटा है, ये तीसरे नंबर का। अब राजा के बाद इसकी थ्रोन को कौन ऑक्यूपाई करेगा, वो कहलाया जाएगा सक्सेशन। एंड जो भी राजा के बाद इसका बेटा इसकी गद्दी पर बैठेगा वो कहलाया जाएगा सक्सेसर, है ना, तो उसे हम कहेंगे उत्तराधिकारी। अब देखो सक्सेशन जो है वो दो तरीके से होता है, एक तो है प्राइमोजेनिचर, एक होता है कोपार्सिनरी। ठीक है, अब प्राइमोजेनिचर का मतलब क्या होता है? इसमें यह होता है कि जो एल्डेस्ट बेटा होता है वो ही उत्तराधिकारी बनता है, राइट, एंड उसी के पास जो है सारा राजपाट चला जाता है। लेकिन कोपार्सिनरी में क्या होता है, इसमें होता यह है कि जितने भी बच्चे हैं, मान लो राजा के चार बच्चे हैं, तो चारों में, अ, जो इनहेरिटेंस है उसको बांटा जाएगा, राइट। जैसे कि इस चीज को आप रिलेट करो, प्राइमोजेनिचर का मतलब ये हुआ कि जो सबसे बड़ा बच्चा है उसके पास सारी प्रॉपर्टी आई, लेकिन कोपार्सिनरी में ऐसा नहीं होता है। कोपार्सिनरी में क्या होता है कि जो चार बच्चे हैं उन सभी में, अ, प्रॉपर्टी को बांटा जाएगा, राइट। आई होप अभी तक आपको इतना समझ आ गया होगा। अब आगे हम यहाँ लाइन टू लाइन पढ़ते हैं। The Mughal did not believe in the rule of primogeniture, कि मुगल्स जो है ना वो प्राइमोजेनिचर को फॉलो नहीं करते थे। मतलब मुगल्स में क्या होता था कि जितने बच्चे होंगे राजा के सभी में प्रॉपर्टी को बांटा जाएगा। मुगल्स में ऐसा नहीं था कि प्राइमोजेनिचर को फॉलो किया जाए कि भाई जो बड़ा बेटा है उसी को सारा राजपाट दे दिया जाए, नहीं, ये ऐसा नहीं करते थे। तो आगे देखो प्राइमोजेनिचर का ना यहाँ पर मीनिंग भी बताया हुआ है, where the eldest son inherited his father's estate. That means कि प्राइमोजेनिचर का मतलब होता है जब बड़ा बेटा जो है वो, अ, जो है अपने फादर की सभी प्रॉपर्टी का हकदार हो, उसे हम प्राइमोजेनिचर कहते हैं।
Instead they followed the Mughal and Timurid custom of coparcenary inheritance or division of inheritance amongst all the sons. So basically Mughals में क्या होता था, ये मुगल या तिमुरिद कस्टम को फॉलो करते थे। मतलब मुगल एंड तिमुरिद कस्टम जो है इसमें होता ये है कि ये कोपारसिनरी इनहेरिटेंस को फॉलो करते हैं। जितने बच्चे होंगे उन सभी में इनहेरिटेंस का डिवीजन होगा। मतलब अगर चार बच्चे हैं, चारों के बीच में ही प्रॉपर्टी बांटी जाएगी, पांच है तो पांचों के बीच में प्रॉपर्टी बांटी जाएगी, राइट। लेकिन इसके कुछ अपने प्रोज एंड कॉन्स भी हैं। तो कोपारसिनरी में क्या होता है कि सभी बच्चों में प्रॉपर्टी बांटी जाती है, लेकिन इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आती है कि एक टाइम पर आकर सभी के पास प्रॉपर्टी हो जाती है, तो जो भाई होते हैं ना उनमें बनना मुश्किल हो जाता है। मतलब उनमें ना हमें एक ब्रदरहुड नहीं देखने को मिलता, एक डिस्ट्रस्ट क्रिएट हो जाता है, राइट। हालांकि हमने कोपारसिनरी के बारे में बात की थी टेबल नंबर वन में, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप जरूर देखिएगा। Note the evidence for rebellions by Mughal princes. तो यहां पर आगे ये बताया कि आप टेबल वन में जब देखेंगे आपको पता चलेगा कि भाई एक दूसरे का दुश्मन है, भाई अपने पिता का दुश्मन है, मतलब बेटा अपने पिता का दुश्मन है। क्यों? क्योंकि कोपारसिनरी में होता यह है कि सभी के पास जब एक टाइम पर इनहेरिटेंस आ जाती है तो उनको ये लगता है कि आ, मेरे से ज़्यादा सामने वाले के पास ना चली जाए, है ना, तो वो एक डिस्ट्रस्ट क्रिएट हो जाता है। बट यहाँ NCERT आपसे ये पूछना चाहते हैं कि भाई आ, अगर हम प्राइमोजेनिचर, कोपारसिनरी इन दोनों की बात करें तो आपके नज़रिए से कौन सा प्रोसीजर सबसे बेस्ट है, प्राइमोजेनिचर बेस्ट है कि कोपारसिनरी? तो ये आप लोग अभी डिसाइड करिएगा, ठीक है। तो अगर आपको ये समझ नहीं आया दोबारा से मैं बातें बता देती हूँ। देखो, सक्सेशन का मतलब होता है कि भाई उत्तराधिकारी कौन बनेगा, कि राजा के पास उसकी गद्दी पर कौन बैठेगा। अगर राजा के चार बच्चे हैं, चारों में से ये देखा जाएगा कि कौन इस गद्दी पर बैठेगा, और जो उस गद्दी पर बैठ गया उसे हम कहेंगे उत्तराधिकारी, इंग्लिश में उसे हम कहेंगे सक्सेसर। अब जो ये सक्सेशन होता है, सक्सेशन का प्रोसीजर दो तरीके से होता है। एक तो होता है प्राइमोजेनिचर, जिसमें बड़े बेटे को जो है सम्मान दिया जाता है, बड़े बेटे को प्रॉपर्टी दे दी जाती है, राजपाट दे दिया जाता है। लेकिन कोपारसिनरी में क्या होता है, कोपारसिनरी में होता है जो दूसरे तरीके का इनहेरिटेंस होता है, जिसमें सभी बच्चों को प्रॉपर्टी डिस्ट्रीब्यूट की जाती है, ठीक है। लेकिन कोपारसिनरी में हमने ये देखा कि मुगल्स में कोपारसिनरी भले ही फॉलो की जाती हो, मतलब हर बच्चे को प्रॉपर्टी जो है दी जाती है, डिवाइड की जाती है बच्चों के बीच में प्रॉपर्टी, लेकिन उसमें प्रॉब्लम ये आती है कि उसमें हमें ना पिता और बेटे के बीच में, फादर और son and brother to brother, इनके बीच में हमें रेबेलियन देखने को मिलता है, मतलब इनके बीच में हमें लड़ाइयाँ देखने को मिलती हैं, जिस जो हमने टेबल नंबर वन में ऑलरेडी कर ली हैं।
अब हम यहाँ ये देखेंगे कि मुगल के अदर रूलर्स के साथ किस तरीके के रिलेशंस रहे हैं। Mughal relations with other rulers. Take a look at the table 1 once again. You will notice that the Mughal rulers campaigned constantly against rulers who refused to accept their authority. तो यहाँ एक चीज तो आपको ये समझ के रखनी है कि भाई जो ये मुगल रूलर्स थे ना, ये कंटिन्यूअसली मिलिट्री एक्सपेडिशंस पर लगे रहते थे, ठीक है। एंड स्पेशली इन्होंने अपने कैंपेन उन रूलर के अगेंस्ट चलाए those who refuse to accept their authority. मतलब जो रूलर मुगल्स की अथॉरिटी को एक्सेप्ट करने से इनकार कर देते थे ना, उन पर ये अपने कैंपेन्स कंटिन्यूअसली चलाते रहते थे, मतलब उन पर ये अटैक करते रहते थे। But as the Mughal became powerful, many other rulers also joined them voluntarily. अब वॉलंटरीली का मतलब होता है अपनी इच्छा से। तो यहाँ पर यह बताया है कि वैसे तो मुगल्स जो थे वो बहुत पावरफुल थे एंड धीरे-धीरे इन्होंने जो है अपने, अ, मिलिट्री एक्सपेडिशंस को और ज़्यादा एनलार्ज कर दिया एंड काफ़ी ज़्यादा एरिया को अपने अंडर कैप्चर कर दिया। सो ग्रेजुअली मुगल्स और भी ज़्यादा पावरफुल हो गए। तो अब हुआ ये, जैसे ही मुगल्स बहुत ज़्यादा पावरफुल हो गए तो बहुत सारे ऐसे रूलर्स रहे जिन्होंने अपनी ही मर्जी से इनके आगे घुटने टेक दिए एंड इनके साथ वो मिल गए थे राजा। The Rajputs are a good example of this. तो राजपूत जो थे उन्होंने वॉलंटरीली किसको ज्वाइन कर लिया था? मुगल्स को ज्वाइन कर लिया था। So many of them married their daughters into Mughal families and received high positions, but many resisted as well. So बहुत सारे राजपूत रूलर्स ने क्या किया कि अपनी बेटियों की शादी जो है वो मुगल के खानदानों में करनी शुरू कर दी, राइट। एंड अब देखो जैसे कि इन दो फैमिली का रिश्ता बन गया कि राजपूत जो थे इन्होंने क्या किया, अपनी अप डॉटर्स की शादी, अपनी बेटियों की शादी जब मुगल फैमिली में शुरू कर दी करनी, तो अब राजपूत का भी दर्जा और ज़्यादा ऊपर हो गया। अब यहाँ इसका मतलब ये नहीं था कि राजपूत लोग डरते थे इनसे, लेकिन हम ये कह सकते हैं कि मुगल्स बहुत ज़्यादा पावरफुल हो गए थे इस टाइम पर। तो राजपूत ने कहीं ना कहीं ये सोचा कि यहाँ पर, अ, जो है लड़ाई करने से अच्छा है कि क्यों ना इनके साथ एक रिलेशन बनाया जाए, तो इन्होंने अपनी डॉटर्स की शादी जो है वो मुगल खानदान में करनी शुरू कर दी। बट बहुत सारे ऐसे, अ, राजपूत रूलर भी रहे जिन्होंने, अ, जो है मुगल के अगेंस्ट रेजिस्ट किया, मुगल्स के अगेंस्ट लड़ाई लड़ी। लेकिन हमें यहाँ पर एग्जाम्पल ये देखना है कि कौन से वो रूलर थे, अ, राजपूत रूलर, जिन्होंने मुगल फैमिलीज में अपनी डॉटर की शादी कराई। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें एग्जाम्पल किसका देखने को मिलता है, जहांगीर की मदर का। जहांगीर की मदर किसकी वाइफ थी? अकबर की। तो जो जहांगीर की मदर थी ना, वो एक कछवाहा प्रिंसेस थी एंड अंबेर जो है ना, ये मॉडर्न डे जयपुर जो उसको अंबेर कहा जाता था पहले के टाइम पे, तो अंबेर के राजपूत रूलर की डॉटर थी जहांगीर की मदर। ओके, तो जहांगीर की जो मदर थी वो एक कछवाहा प्रिंसेस थी एंड वो एक राजपूत खानदान से बिलोंग करती थी। एंड वो, अ, राजपूत रूलर कहाँ से थे? अंबेर से, मॉडर्न डे जयपुर। ऐसे ही अगर हम शाहजहां की बात करें तो इनकी मदर जो है वो राठौर प्रिंसेस थी एंड वो भी एक राजपूत रूलर ऑफ मारवाड़, मतलब जिसे मॉडर्न डे ज-, जोधपुर कहा जाता है, उनकी वो डॉटर थी। तो यहाँ पर हमें दो एग्जाम्पल क्या देखने को मिल गए कि एक तो जहांगीर की मदर एंड दूसरा शाहजहां की जो मदर थी वो राजपूत, अ, फैमिली से बिलोंग करते थे। The Sisodia Rajputs of Mewar refused to accept Mughal authority for long time. अब हमने ऊपर ये देखा कि कुछ राजपूत तो ऐसे थे, अ, जिन्होंने अपनी डॉटर्स की शादी मुगल खानदान में की and eventually those Rajputs got higher position, but some Rajputs were, uh, continuously on the military resistance against Mughals, जिसमें से एक थे महाराणा प्रताप जी, जिन्होंने काफी लंबे टाइम तक मुगल अथॉरिटी को एक्सेप्ट करने से मना कर दिया। Once defeated, however, they were honorably treated by Mughals. लेकिन एक चीज यहाँ ये ध्यान रखनी है कि मुगल्स अगर किसी को हरा दिया करते थे तो उसके बाद ये अपने ओपोनेंट्स को ऑनरेबल तरीके से ट्रीट करते थे। एंड मुगल्स अगर किसी भी रूलर को हरा दिया करते थे तो उसके बाद ये उनको उनकी जमीन वापस कर दिया करते थे। तो जैसे कि आगे लिखा हुआ है, given their lands back as assignments. अब लैंड्स को क्या कहा जाता है? वतन, एंड असाइनमेंट मींस वतन जागीर। जैसे कि जो मुगल्स थे, जैसे सपोज करो ये मुगल्स हुए, इन्होंने अगर किसी रूलर को हरा दिया तो इसके बाद ये मुगल्स इस रूलर को अपमानित नहीं करते थे, बल्कि जो इस रूलर की जमीन होती थी इसको वापस दे दिया करते थे। लेकिन ये कहा करते थे कि जहां जहां हम ही होंगे लेकिन तुम हमारे अंडर काम करोगे इस जमीन पर, right. The careful balance between defeating but not humiliating their opponents enabled the Mughals to extend their influence over many kings and chieftains. तो हमने यहाँ पर क्या खास बात देखी? हमने यहाँ ये खास बात देखी कि जो मुगल्स है ना, वो केयरफुल बैलेंस बनाकर चलते थे अपने एंड ओपोनेंट्स के बीच में, क्योंकि ये अपने ओपोनेंट्स को हराने के बाद उनको कभी भी ह्यूमिलिएट नहीं करते थे, बल्कि उनको ऑनरेबल तरीके से ट्रीट करते थे। कैसे? एक तो उनकी जमीनें उनको वापस दे दिया करते थे, राइट, एंड इसके अलावा उनके रिलीजन की रिस्पेक्ट करते थे, उनको ह्यूमिलिएट नहीं करते थे। तो इस तरीके से जो मुगल हैं उनका इन्फ्लुएंस आगे बढ़ता गया। बट जो ये केयरफुल बैलेंस चल रहा था इसको आगे जाकर किसने तोड़ दिया? औरंगजेब ने तोड़ दिया। So it was very difficult to keep this balance all the time. तो हम ये देखते हैं कि जैसे ही औरंगज़ेब का टाइम आता है ये जो बैलेंस है ये टूट जाता है, क्योंकि औरंगज़ेब जो है वो बहुत ही ज़्यादा रिलीजन को लेकर कट्टर था, very fanatic person he was. तो ये क्या करते थे, ये दूसरे धर्म के लोगों को जो है अपमानित करने लगे, या ये औरंगज़ेब जिस जिसको हरा देते थे उसको अपमानित करने लगते थे, राइट। लेकिन औरंगज़ेब से पहले जितने भी रूलर्स थे वो एक बैलेंस बनाकर चलते थे ओपोनेंट्स के साथ, उनको रिस्पेक्ट देते थे, हराने के बाद भी उनको ह्यूमिलिएट नहीं करते थे। बट औरंगज़ेब एकदम अलग किस्म की पर्सनैलिटी थी इनकी, ये जो है, अ, हर एक ओपोनेंट को ह्यूमिलिएट किया करते थे। अब एक टाइम पर जो है शिवाजी जो है, अ, इन्होंने भी औरंगज़ेब को अस, अ, अपनी असिस्टेंस देने की कोशिश की। देखते हैं, चलो पढ़ते हैं आगे क्या अ, लिखा हुआ है। वैसे हमने औरंगज़ेब एंड शिवाजी के बीच की जो कहानी ऑलरेडी हमने पढ़ ली है इस चैप्टर में। Aurangzeb insulted Shivaji when he came to accept Mughal authority. What was the consequence of this insult? तो हुआ ये था कि शिवाजी ने जो है, अ, कहीं ना कहीं अपनी असिस्टेंस, अपनी स-, अ, को, अपने आप को, अ, कहा, मतलब औरंगज़ेब को कहा था कि ठीक है मैं तुम्हारे साथ कोलैब करूंगा। लेकिन हुआ ये कि औरंगज़ेब जो है उन्होंने शिवाजी की इंसल्ट की, ठीक है, और शिवाजी को कैप्चर कर लिया, लेकिन शिवाजी जो है वो निकल गए। अब औरंगज़ेब जो है ना वो डेक्कन एरिया पर, अ, जो है रूल करना चाहते थे। तो इस डेक्कन एरिया पर जब ये रूल करना चाहते थे तो यहाँ पर जो है औरंगज़ेब को किसने रेजिस्ट किया? शिवाजी महाराज जी ने रेजिस्ट किया। एंड औरंगज़ेब का जो ये सपना था ना डेक्कन पर रूल करने का, इस सपने को किसने तोड़ा? शिवाजी महाराज जी ने तोड़ा था। तो यहाँ पर देखो औरंगज़ेब का एग्जाम्पल क्यों दिया गया, ये आपको ध्यान रखना है। हम ये देखते हैं कि जो मुगल्स थे वो दूसरे रूलर्स के साथ किस तरीके का रिलेशन बनाकर चलते थे, एक बैलेंस बनाकर चलते थे। लेकिन औरंगज़ेब ने इस बैलेंस को तोड़ा और उसका परिणाम क्या निकला? उसका परिणाम ये निकला कि औरंगज़ेब जो है वो डेक्कन पर जो है रूल, अ, नहीं कर पाया, ठीक है, क्योंकि, अ, औरंगज़ेब को जो है शिवाजी महाराज जी ने हरा दिया था। हालांकि, अ, जो शिवाजी महाराज हैं उनकी, अ, डेथ हो गई थी 1680 में, बट आपको यहाँ ये ध्यान रखना है कि औरंगज़ेब जो थे इन्होंने शिवाजी को आगरा में बुलाया, वहाँ इनको कैप्चर किया, लेकिन शिवाजी जो है वो इनको चकमा देकर आगरा से भाग गए। एंड शिवाजी महाराज जी ने फिर जो है औरंगजेब को अच्छा खासा सबक सिखाया, है ना। तो हमारा जो आज का, अ, पार्ट था वो ऑलमोस्ट कंप्लीट होता है। आज हमने पढ़ा Mughal tradition of Succession के बारे में, then हमने मुगल के रिलेशनशिप जाने अदर रूलर्स के साथ। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे मनसबदार्स के बारे में, लेकिन, अ, मैं आपसे, अ, जो है एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगी जिसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में आप बताएंगे। क्वेश्चन ये है कि आप, अ, ये आंसर लिखेंगे कि जो मुगल्स थे वो किस तरीके के, Succession प्रोसीजर को फॉलो किया करते थे। ठीक है, दो तरीके के प्रोसीजर होते हैं सक्सेशन प्रोसीजर, दोनों के नाम लिखेंगे एंड फिर लास्ट में ये बताएंगे कि इन दोनों में से जो भी आप नाम लिखेंगे नीचे, इन दोनों प्रोसीजर में से मुगल्स कौन से ट्रेडिशन को फॉलो किया करते थे। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, thank you so much for watching this video. आप मेरे साथ टेलीग्राम Instagram पर जुड़ सकते हैं एंड Instagram की आईडी है priyankagaurr, P R I Y A N K A G A U double R. अगर आपको कोई भी डाउट है आप मुझे Instagram पर भी पिंग कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video.